तो हेलो गाइज वेलकम और न्यू ब्लॉग गाइज आज है इद आपको और आपके पूरे फैमिली को मेरी ओर से इद मुबारक तो गाइज आप अभी के सुबा के छे बज़े इदम सोबा सोबा का टाइम है और नमाज है वो 9 बज़े होने वाला है तो इसके लिए मैं सोचा पूरा सारा काम करने के बाद अभी में नहां हुआ कि तक हम रैडी हो चुका हूं कुर्टा और पैजामा पहन चुका हूं और अभी फिलाल हम लोग मस्जीद जानी के तयारी में हैं गाड़ी पैट चुके अरब चानी वाले हैं और अभी यह सब बैठ रहे हैं यह बैठ ही हूं कि तक हूं फूप हूं को हूं झाल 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 पूरा और अभी फिलाल आप देख सकते हो कैसे लोग अभी बाहर जाए अपने घर के लिए और हम भी फिलाल मस्जिद से बाहर आचुके हैं और अब जस अपने स्कूति के साइड में खड़े हैं और अभी जस घर्सकों निकलते फिर आगे अब लोग वहीं पर कंटिनू करें वीडियो बने दियेगा तो फाइनली गई नमाज पढ़के हम लोग घर पर आ चुके हैं और आपने देखा क्या मस्जिद में कितना क्राउट था इदे फितर का और अभी फिलाल अपने डिलेटिव के घर पर जाएंगे इद करने चलिए चलते वीडियो बने रिएगा और यह आहिर को देख सकते हैं क्या कर रहा है पानी को मानी बोल रहा है ठीक है चली चलते चलेगा घूमने चल फिलाल गाइस अभी हम लोग घूम के आ चुके हैं और मेरा अपना पुरा कपड़ा भी चेंज करते हैं आप दे नहीं जा पर घूमने थोड़ा देर देखते हैं थोड़ा मतलब मौसम थंड़ा हो जाता है उसके बाद हम लोग जाएंगे वहाँ पर आपको वीडियो स्लोर करेंगे बीडियो बने रहेगा तो फाइनली गाइस अभी बच गे रात के आठ और दरसल में आज के घूमने भी नहीं जा पाया तो लेकी बाद सो गया था उसके बाद अभी मैं डेक्ट आच्छे बज़ों आख खुली और मैं अभी आया हूं अपने शॉप पे और यह हम लोग को ड्रेंक पी रहें कुछ गलत मां समाझने ना इस प्राइट है तो अभी इसके बाद का कुछ ब्लॉग मै सब्सक्राइब करें और एक अनॉस्मेंट में और करना चाहूंगा अपने चैनल के लिए कि में बहुत जल्दी अपने चैनल पर मोटो ब्लॉग स्टार्ट करने वाला हूं कि बाइट कीजिए अपने फैमिली के साथ एद जैहीन बन्ने मातरम